नमस्कार, मैं संतोष चौहान अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ अपने इस वीडियो में कि कुट्टू के आटे की पूड़ी आप तरह तरह की चीज़ें मिलाकर कैसे बना सकते हैं। ये मैंने 250 ग्राम कुट्टू का आटा लिया है और इसमें मैंने 250 ग्राम ही सीताफल लिया है। इसका मैंने ऊपर से छिलका उतार दिया है और ये सेंधा नमक है, व्रत वाला नमक, और दो चम्मच इसमें मैंने तेल लिया है मोन डालने के लिए। तो आप तेल की जगह घी भी डाल सकते हैं। तो पहले इसको सीताफल को ऐसे घिया कस कर लेना है। तो इसमें सीताफल की जगह आप घिया, लौकी और अरबी ये सारी चीज़ें भी डाल सकते हैं। आधे चम्मच के करीब इसमें नमक डल जाएगा और दो चम्मच इसमें मोन के लिए ऑयल डालेंगे। अब इसको पहले मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जिनके डायबिटीज़ होती है उनको आलू नहीं मिलाना चाहिए उनके लिए। तो बाकी जो चीज़ें हैं वो मिला के आप बना सकते हैं। तो कई चीज़ें मिलाई जाती हैं इसमें, घिया जिसको लौकी भी कहते हैं, और अरबी, आलू। अब मैं इसमें सीताफल मिला रही हूँ तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छी लगती हैं। अब ये सारा मिक्स जब हो जाएगा, क्योंकि सीताफल में भी हल्का पानी सा होता है, तो जब ये सारा मिक्स हो जाएगा उसके बाद बिल्कुल थोड़ा सा ज़रा सा पानी डलता है, इसमें पानी ज़्यादा नहीं डलता है। तो ये जो आटा गूंदेगा ये एक तो पूड़ियों जितना टाइट नहीं गूंदना है और रोटियों जितना ढीला भी नहीं गूंदना है। तो थोड़ा सा रोटियों से टाइट गूंदेगा और पूड़ियों से थोड़ा हल्का, तो इस तरह से होगा ये आराम से, ताकि इसकी लोई बना जाए, बनाई जा सके। अब इसकी हम छोटी-छोटी लोई बना लेंगे पूड़ियों के आकार की। ये लोई मैंने चार लोई बना ली है। अब इसको थोड़ा सा आटा लगा के और इसको हल्के हाथ से बेलना है। जैसे गेहूं के आटे की पूड़ी बेलते हैं तो वैसे नहीं बेलना है, इसको हाथ थोड़ा हल्का रखना है। अब आप देख पा रहे हो कि इजीली आराम से बेली जा रही है पूड़ी। तेल गरम हो चुका है और इसको हमने मीडियम फ्लेम में ही हम तलेंगे। और अगर आप सॉफ्ट पूड़ी खाना चाहें तो थोड़ा जल्दी आप निकाल लें, और अगर आप करारी, क्योंकि करारी पूड़ी आलू की सब्ज़ी से बहुत टेस्टी लगती है, तो मैं थोड़ा इसको ज़्यादा करारी खाते हैं हमारे घर में, तो मैं थोड़ा ज़्यादा सेकती हूँ। अगर आप चाहें तो इसको पहले निकाल लेंगे तो ये सॉफ्ट रहेगी। अभी देखिए दोनों साइड से ये सिक चुकी है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसी तरह से बाकी जो पूड़ियाँ हैं उनको तलेंगे। इजीली आराम से फूल जाती हैं और बन भी आराम से जाती हैं, इसमें बेलने में दिक्कत नहीं आती ज़्यादा।
और दही से, आलू की सब्ज़ी से ये खाई जाती हैं और बहुत अच्छी लगती हैं। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और बना के देखिएगा, बहुत ही अच्छी लगती हैं। और इसी तरह से जैसे कुट्टू के आटे की ये बनाई हैं पूड़ियाँ तो ऐसे ही सिंगाड़े के आटे की भी इन्हीं चीज़ों से आप मिलाकर बना सकते हैं।